वहां पर स्वाण लाए था और यहां पर पड़क का रगदला भारत का रगदला है यह दिवात पूर्ण ने बिलकुल देखो कंट्री के लिए जब भी मैडल जीतते हैं उसकी खुशी तो होती है लेकिन वही है कि पर्सनली मतलब मैडल की बात अलग है लेकिन अब टाइम है इंप्रूमेंट करने का थ्रो में भी और जो भी कुछ इंजरी वगारा है जो चल रही है उन पर अभी काम करना है और जो कम्या है उनको सुधारेंगे टीम के साथ बैठके बात करेंगे और अच्छा रहा है टुटली अगर ओल ओवर देखे तो अपनी इंडिया की परफोर में सीरी है ऐसे ही चेंजिज आते हैं जरूरी नहीं है कि हर बार हमारे मैडल बढ़ते जाएं कभी ना कभी वो टक्कर भी देते हैं थोड़े से उससे चूग जाते हैं लेकिन आने वाले टाइम में ये साइन है कि ऐसे ही और जादा मैडल बढ़ देंगे हमारे आपने टोक्यो में 87.5 से उपर फेका था और आपका स्वर्ण आया है यहां पर 89 से भी जादा फेका लेकिन आपको यहां पर सिल्वर मेडल मिला तो इससे साफ पता चलता है कि जैवलेंग गांपेशन दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है बिल्कुल आपके विरोधी अर्शन ददीम ने खेका 92.97 एक्स्टरॉडिनरी थ्रो था इसको ध्याव में रखते वे लगता है कि हाँ यह आज वो दिन था जहां कॉंपेटिशन का लेवल बहुत हाई था और उसमें भी आपने अच्छा पर्पॉमेंस लिया नहीं बिल्कुल कॉंपेट की वहाँ पर अपना दिन था या इसन गेम्स में अपना दिन था तो हर एक एथलीट का जो बोड़ी है वो एक एक उस दिन अलगी उसमें होती है हर चीज परफेक्ट होती है जैसे अर्सदगी थी अपना भी काफी अच्छा रहा लेकिन फिर भी कुछ मुझे लग रहा है कि कुछ चीजें है और एक थोड़ी सी इंजरी है इसको थोड़ा ठीक करके जो फोकस इंजरी की तरफ रहता है खेलते टाइम वो उस पे ना हो और परफोर्मेंस पे हो तो थरोत का तो बहुत अच्छा है अंदर अंदर थरोत है पर वो निकलेगी जब ही जब एक बार सब तर तरफ से क्वोई कमी महीं रही है लेकिन अंदर ये अंदर जो चैंपियन है नीरेक चुपड़ा जो बुल्ज इतने की आदर थे इस पर ये लग रहा है राश्ट्रिय गान नहीं बजा रहता है देखो राश्ट्रिय गान तो बिलकुल वो तो मन में थाई और वही है अपना दिन नहीं था और हमेशा बहुत अच्छा रहा है और आग्याने वाले टाइम में भी अच्छा रहेगा लेकिन आज शायद से वो नहीं था कि आज नहीं बजवा पाएंगे राश्टरगान लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता आगे फिर मोका मिलेगा और फिर से हमारा सर्श लेकिल सेवा बहुत कि आजए